Kumbh rashi वाले दोस्तों, आजकल आप Sadesati के दूसरे चरण से गुजर रहे हैं। पिछले लंबे समय से Sadesati के कारणवश आपको विभिन्न प्रकार की परिस्थितियों से गुजरना पड़ा है। इस अवधि में जीवन में अनेकों तूफान आए और चले गए। आप एक नए जोश के साथ फिर से उठ खड़े हुए और सफलता के मार्ग पर चल पड़े। शनि आपको जितना रगड़ता गया, आप उतना ही निखरते गए। जैसे सोना अग्नि का ताप सहन कर निखर जाता है, कुंदन बन जाता है, ऐसे ही आपको भी राशि स्वामी शनि कुंदन बनाने का कार्य कर रहा है। अन्य राशि वाले सोचते हैं मकर और Kumbh rashi तो शनि की अपनी राशि है, शायद इन राशि वालों पर शनि खास मेहरबान रहता है, लेकिन वह नहीं जानते अपनी राशि वालों को शनि अधिक रगड़ता है। उनके प्रति शनि की जिम्मेदारी और बढ़ जाती है, जैसे पेरेंट्स की अपनी संतान के प्रति बढ़ जाती है। वैसे भी शनि अपने और पराये में कोई भेदभाव नहीं करता है, इसलिए शनि को कर्म फलदाता की उपाधि से नवाजा गया है। लेकिन यह मत भूलना, शनि देर से देता है लेकिन ढेर सारा देता है। इसलिए कहा गया है शनि के घर देर जरूर है परंतु अंधेर नहीं है, निश्चिंत रहें। नमस्कार दोस्तों, मैं एस्ट्रोलॉजर राजेश कालिया हार्दिक स्वागत करता हूं आपका अपने YouTube channel Akshitastro Master में। मेरे Kumbh rashi वाले दोस्तों, कैसे हो दोस्तों? जैसे जैसे Sadesati उतरती चली जाएगी, परिस्थितियां भी अत्यधिक अनुकूल बनती जाएंगी। आपकी राशि पर चल रही Sadesati के दूसरे चरण की भी समाप्ति होने वाली है। मार्च 2025 में Sadesati के अंतिम चरण में प्रवेश कर जाएंगे। भूल जाएं Sadesati का व्यतीत समय, एक नई शुरुआत करें। सांप निकल चुका है, लकीरें पीटने से कोई फायदा नहीं। अब बची हुई Sadesati में सांप के आने से पहले सावधान हो जाएं, ताकि लकीरें पीटने का मौका ही ना मिले। शांति से तूफान पास से गुजर जाए। तूफान ने कुछ लेकर जाना है तो आपके जीवन की चिंता, परेशानियों, दुख और दर्द को अपने साथ बहा ले जाए। फिर से आपके जीवन में स्वास्थ्य, सुख, शांति, समृद्धि और ऐश्वर्य का प्रवेश हो जाए। दोस्तों, Sadesati का शेष बचा हुआ समय महत्वपूर्ण रहेगा। इस अवधि में आपको वह सब सूद समेत वापस मिल सकता है जो पिछले समय से आपसे छीना गया है। दुख, दर्द और दरिद्रता से छुटकारा मिल जाएगा। लेकिन दूसरे चरण की बची हुई Sadesati में एक समय ऐसा रहेगा जब शनि की अग्नि परीक्षा अधिक कठोर हो सकती है। उस समय अधिक सतर्क रहे, बाकी Sadesati सामान्य बनी रहेगी। वह समय है 30 जून से लेकर 15 नवंबर तक का इस अवधि में राशि स्वामी शनि आपकी राशि पर वक्री अवस्था में संचार करेगा। दूसरे चरण की Sadesati में शनि का यह अंतिम वक्री सफर रहेगा, इसलिए यह वक्री सफर खास भी रहने वाला है। फिर भी अपनी तरफ से सतर्क बने रहे, बाकी सब कर्मफलदाता शनि देव पर छोड़ दें। राशि पर राशि स्वामी शनि का उल्टा चलना कुछ नकारात्मक ऊर्जा पैदा कर सकता है। इस अवधि में दूसरे चरण के साथ साथ प्रथम चरण की Sadesati के भी मिले जुले परिणाम देखने को मिलेंगे। मेहनत पसंद शनि आपको कंफर्ट जोन से निकालकर संघर्ष और मेहनत के रास्ते पर चलने के लिए प्रेरित कर सकता है। यह रास्ता शुरू शुरू में तनाव का कारण बन सकता है, लेकिन इस रास्ते का अंत अत्यंत ही सुखदाई और सफलता की बुलंदियों पर ले जाने वाला होता है। शनि ऐसा ग्रह जो सिखा देता है सफलता और उन्नति की बुलंदियों पर पहुंचने के लिए शॉर्टकट नहीं बल्कि लगन, जुनून, मेहनत और प्रयासों से पहुंचा जा सकता है। कंफर्ट जोन में बैठकर शनि की प्रसन्नता नहीं, व्यथा मिलती है। वक्री काल के दौरान अधूरे पड़े कार्यों को पूर्ण करने के लिए घर से दूर दराज के इलाकों या विदेश तक आने जाने के अवसर पैदा होंगे। चंद्र राशि का संबंध हमारे मन से है तो शनि वैराग्य कारक है, इसलिए मन पर शनि का वक्री अवस्था में संचार, उल्टा चलना मन को अधिक व्याकुल और विचलित कर सकता है, मन में उथल पुथल मचा सकता है। दुनिया की भीड़ भाड़ से दूर एकांतवास और अध्यात्म के प्रति रुचि अधिक देखने को मिल सकती है। स्वास्थ्य पर खर्चा करना पड़ सकता है। लंबे समय से कोई मेडिकल टेस्ट वगैरह का सोच विचार बना रहे हैं, लेकिन सुस्ती और आलस के कारणवश नहीं करवा पा रहे हैं, तो वक्री काल के दौरान वह सोच विचार हकीकत में बदलेगा। मेडिकल टेस्ट वगैरह पर खर्चा करते हुए दिखाई देंगे। जितना हो सके नकारात्मक सोच से दूरी बनाकर रखें, सोच को सकारात्मक बनाए रखें, मानसिक रूप से मजबूत बने रहें, आत्मविश्वास में कोई कमी ना करें। यह सब शनि की अग्नि परीक्षा का माया जाल है, इसमें ना फंसे, दूरी बनाकर रखें। शनि की वक्र स्थिति और वक्र दृष्टियों ने देवताओं को भी नहीं बख्शा है। आपकी राशि से शनि की तृतीय, सप्तम और दसम भाव पर वक्र दृष्टि पड़ेगी। दसम भाव कर्म से संबंधित कुंडली का महत्वपूर्ण भाव है। इस भाव पर वक्र दृष्टि करियर को प्रभावित कर सकती है। इस अवधि में आपके अपने कार्यों के प्रति अस्थिरता, असमंजस और असंतुष्टि जैसे भाव देखने को मिल सकते हैं। अपने कार्यों को बदलने और छोड़ने के विचार बार बार मन पर हावी हो सकते हैं। शनि के माया जाल में ना फंसे, अपने कार्यों के प्रति ईमानदार और निष्ठावान बने रहें। ऐसी स्थिति में कभी कभार नए कार्यों के चक्कर में पुराने कार्य से भी हाथ धोने पड़ सकते हैं। कोई महत्वपूर्ण निर्णय लेने जा रहे हैं तो बुद्धि विवेक से सोच विचार कर ले, जल्दबाजी में ना ले। नौकरी पेशा दोस्तों को अपने सहकर्मियों और वरिष्ठ अधिकारी वर्ग के साथ व्यर्थ के वाद विवाद और लड़ाई झगड़ा करने से बचना होगा, नहीं तो वह भी शत्रुतापूर्ण व्यवहार करने पर उतारू हो सकते हैं। कार्यस्थल पर अपने विरोधियों से दूरी बनाकर रखें। मल्टीनेशनल कंपनी में कार्य करने के लिए प्रयासरत हैं तो इस अवधि में अपने प्रयासों में कोई कमी ना करें, तेजी करें, सफलता प्राप्त हो सकती है। सप्तम भाव पर वक्र दृष्टि दंपत्य जीवन, कार्य व्यापार और भागीदारी के कार्यों को प्रभावित कर सकती है। दंपत्य जीवन की सुख शांति प्रभावित हो सकती है। जीवन साथी के साथ वैचारिक मतभेद देखने को मिल सकते हैं। दाम्पत्य जीवन में पहले से वाद विवाद चल रहे हैं तो इस अवधि में शांत बने रहें। छोटी छोटी बातों को तूल देने से बचें। एक चुप सौ सुख वाली नीति पर चलें, नहीं तो पुराने वाद विवाद और अधिक गहरा सकते हैं। समझदारी से काम करें। वह दोस्त जिनकी जन्म कुंडली का दंपत्य भाव भी वक्री ग्रहों और पाप ग्रहों के प्रभाव क्षेत्र में है, वह अधिक सतर्क रहे। शादी विवाह के लिए प्रयासरत अविवाहितों के प्रयासों में तेजी आएगी। इस समय बात आगे बढ़ सकती है। रुके हुए कार्यों में तेजी आएगी। लाइफ पार्टनर के साथ साथ बिजनेस पार्टनर के साथ भी संबंधों में स्नेह और मधुरता में कोई कमी ना करें। भागीदारी के रूप में कोई कार्य करने का विचार बना रहे हैं तो शनि के इस वक्री काल में करने से बचें। व्यापार में कोई बड़ा निवेश ना करें। तृतीय भाव पर वक्र दृष्टि आत्मविश्वास को प्रभावित कर सकती है। कार्य क्षमता में कमी देखने को मिल सकती है। छोटे भाई बहनों के संबंध में भी शनि की यह वक्र दृष्टि शुभ नहीं है। वह किसी परेशानी से गुजर सकते हैं या आपके साथ वाद विवाद देखने को मिल सकते हैं। कानों से संबंधित किसी प्रकार की समस्या से जूझ रहे हैं तो इस अवधि में खास ध्यान रखें, नहीं तो वह समस्या और अधिक गहरा सकती है। कुल मिलाकर इस अवधि में अशुभ फलों को दूर करने और शुभता में वृद्धि के लिए शनि से संबंधित वस्तुओं का दान पुण्य अवश्य करें। जाते जाते कमेंट बॉक्स में कर्मफलदाता शनिदेव की जय जयकार करते जाएं। साथ में लाइक, शेयर, कमेंट्स और सब्सक्राइब करना ना भूलें।